हेलो दोस्तों, नमस्ते। कैसे हैं आप सब? आज मैं आपको बताऊँगी कि इस मौसम में कौन कौन से पौधे कटिंग से लगाए जा सकते हैं जो कि आसानी से ग्रो हो जाएँ। अभी ऐसा मौसम है कि आप जो भी कटिंग लगाएँगे अच्छे से लग जाएगी, जो कि इंडोर प्लांट्स होते हैं उनमें से। यह है money plant. देखिए, मैंने एक पौधा खरीद के लाई थी बाहर से, उन्हीं में से मैंने कितने सारे पौधे बना रखे हैं कटिंग से ही लगा लगा के। यह है गोल्डन लीफ money plant. यहाँ से आप कट कीजिए, मिट्टी बनाइए जिसमें कि वर्मी कंपोस्ट और थोड़ी सी कोकोपीट हो और लगा दीजिए। देखिए, ये भी मैंने कटिंग से ही लगाए हुए हैं, छोटे से ही पॉट में, आसानी से चल जाते हैं। ये मौसम ऐसा होता है कि आप कोई भी कटिंग लगाएँगे अच्छे से ग्रो हो जाएगी। ये भी देखिए, यहाँ भी मैंने कटिंग से ही इसको लगाया हुआ है। देखिए कितने अच्छे से ग्रो हो रही है। ये है वंडरिंग जू। इसमें देखिए कितनी सुंदर इसकी पत्तियाँ होती है। इसको आप बास्केट में लगाएँगे ये बहुत ही सुंदर लगती है। इसको आप गमले में भी लगा सकते हैं, छोटे से पॉट में भी लगा सकते हैं। यहाँ से ऐसे कट कीजिए, बहुत ही ईजिली ग्रो हो जाते हैं। ज़्यादा इसको देखभाल की भी ज़रूरत नहीं होती है। दो पत्ती से भी आप इसको लगा सकते हैं। बस ऐसे मिट्टी में इसको लगा दीजिए, पानी डाल दीजिए और दो चार दिन में ही इसमें पानी देना होता है। ज़्यादा जल्दी जल्दी इसमें पानी भी नहीं देना होता। इसमें कई सारी वैरायटी आती है। देखिए, एक वैरायटी मेरे पास ये भी है जिसकी मैंने थोड़े दिन पहले ही कटिंग लगाई थी, जिसमें कि अब नए पत्ते आने लगे हैं। ये है colius, इसको भी आप अभी कटिंग से आसानी से लगा सकते हैं। ये बगिया में कलर बिखेरता है, फूलों की कमी नहीं होने देता है। आप इसको लगाइए, बहुत जल्दी से ग्रो हो जाते हैं और खूब घना भी होता है ये। इसके ऊपर की पत्तियों को तोड़ते जाएँगे, ये घना होता जाएगा। देखिए, इसमें बीज बन गए हैं, बीजों को भी तोड़ दीजिए जिससे कि ये ब्रांचेस निकलेंगी और सुंदर लगती है। ये है क्लांचो हाइब्रिड वाली। देखिए, इसमें एक बारी फूल खिलते हैं तो फिर एक महीने तक लगभग इसमें फूल बने रहते हैं। देखिए, इसकी कटिंग ऐसे लगा दीजिए, चल जाते हैं। ये है shuplera, ये भी हाइब्रिड वाली ही है। इसकी भी कटिंग आप लगा सकते हैं। अभी मैंने एक पौधा कटिंग से लगाया है, अभी मैं आपको दिखाऊंगी। देखिए, यहाँ से इसको कट कर लीजिए ऐसे करके और इसको मिट्टी बना लीजिए और उसमें ऐसे करके लगा दीजिए। देखिए, यहाँ मैंने लगाया हुआ है इसको, देखिए ग्रो हो गई है। ये मैंने छः महीने पहले करीब लगाई थी। ये है अजवाइन का पौधा जो कि मैंने कटिंग से लगाया है। अभी आप ये लगा सकते हैं। इसको हम पर्चलोका पर्सलेन बोलते हैं। इसमें खूब सारे फूल निकलते हैं गर्मियों में और सवेरे खिलेंगे और शाम को मुरझा जाते हैं। तो इसको आप छोटी सी कटिंग यहाँ से लेके लगा दीजिए, कहीं पे भी ईजिली ग्रो हो जाते हैं। यह है मेरे पास खूब सारे गेंदे के पौधे जो कि मैंने फूलों के बीच से ही लगाए थे और देखिए एक ही फूल से ही कितने सारे पौधे मेरे बन गए हैं। ऐसे ही आप लगाइए, अपनी बगिया में रंग बिखेरिए, फूलों की कमी आपके पास, पौधों की कमी कभी भी नहीं होगी। हमेशा बीज इकट्ठे करते रहिए, कटिंग से पौधे लगाते रहिए और अपने बगिया को हरा भरा रखे रहिए। अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आए तो मेरे चैनल को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। Thank you.